rectangles करते हैं, ठीक है। हाँ जी, rectangles की काउंटिंग जो है आपकी किस तरह से होगी कि जैसे कि इसमें अगर मुझे इस फिगर में काउंट करना है कि कितने rectangles है, ठीक है, तो सबसे पहले ये वाला एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच, ये छः, ये सात, ये आठ और ये नौ, ठीक है। नौ तो छोटे वाले हो गए ना। अब ये जो हम काउंट कर रहे हैं ये स्क्वायर भी होता है, ये रेक्टेंगल भी होता है, ठीक है। आपकी जो रेक्टेंगल की पहचान है, आपके माइंड में ये पहचान है रेक्टेंगल की कि जिसकी ऑपोजिट साइड्स इक्वल और पैरेलल है, ठीक है, और चारों एंगल नाइन्टी डिग्री के है, ठीक है। पर अगर मैं इस फिगर को देखूं, इस फिगर में भी ऑपोजिट साइड्स जो हैं वो इक्वल और पैरेलल है, ठीक है, और चारों एंगल भी नाइन्टी डिग्री के हैं। तो इसका मतलब क्या है कि ये भी एक रेक्टेंगल है, यानी कि जो स्क्वायर होता है वो भी एक रेक्टेंगल होता है, ठीक है। तो every square is a rectangle but every rectangle is not a square, ठीक है। तो जब भी हमें बोला जाएगा किसी भी फिगर में कि rectangles काउंट करिए, तो हमने क्या करना है, जो स्क्वायर बन रहे हैं वो भी काउंट करने हैं, ठीक है। तो इसी हिसाब से इस फिगर को, सेकंड फिगर को अगर मैं काउंट करूं कि कितने rectangles हैं यहाँ पर, तो ये देखो, ये वाले तो हमने छोटे वाले तो नौ गिन लिए। उसके बाद अगर मैं ऐसे से दो स्क्वायर्स को जोड़ूं, ठीक है, तो ये दस, ये ग्यारह, ये बारह, ये तेरह, ये चौदह, ये पंद्रह, फिफ्टीन हो गए। उसके बाद वर्टिकली अगर मैं देखूं, ये सिक्सटीन, ये सेवनटीन, ये एटीन, ये नाइनटीन और ये ट्वेंटी और ये ट्वेंटी वन, ठीक है। उसके बाद तीन के जोड़ने से twenty two, twenty three, twenty four, उसके बाद ये twenty five, twenty six, twenty seven, ठीक है। उसके बाद ये वाला twenty eight, twenty nine, thirty, thirty one, ठीक है। उसके बाद thirty two, thirty three, thirty four, thirty five और फिर सबसे बड़े वाला थर्टी सिक्स। क्लियर? तो यहाँ पे कितने rectangles हैं आपके, थर्टी सिक्स rectangles. तो अब अगर मैं ये बात करूँ कि थर्टी सिक्स rectangles है, तो इसमें हम क्या करेंगे कि शॉर्टकट ये है कि इन वैल्यूज़ को ऐड करना है। जैसे कि वन, टू और थ्री को हमने क्या किया, ऐड किया। इधर से ये भी one plus two plus three हमने किया तो इसकी वैल्यू कितनी आ रही है, सिक्स। इसकी वैल्यू भी कितनी आ रही है, सिक्स। तो सिक्स इंटू सिक्स कितना हो गया, थर्टी सिक्स। यानी कि इस फिगर में आपके कितने rectangles हैं, थर्टी सिक्स rectangles हैं। क्लियर है? ठीक है, तो इसी शॉर्टकट से हम सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अब यहाँ पे वन प्लस टू कितना आया, थ्री। ये वन प्लस टू कितना आया, थ्री। तो थ्री इंटू थ्री कितना हो गया, नाइन। यानी कि इस फिगर में आपके कितने rectangles हैं, नाइन। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे one plus two plus three plus four, ये कितना हुआ आपका, टेन। इधर से one plus two plus three plus four कितना हुआ, टेन। तो टेन और टेन को अगर मैं मल्टीप्लाई करूं यानी इस फिगर में हंड्रेड rectangles है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर ये वाला, इसमें वन प्लस टू कितना आया, थ्री। इधर से one plus two plus three plus four कितना आया, टेन। टेन इंटू थ्री कितना आया, थर्टी rectangles. क्लियर है? ठीक है, चलिए इधर देखिए फिर one plus two plus three plus four plus five कितना हुआ, fifteen. One plus two plus three कितना हुआ, सिक्स। फिफ्टीन इंटू सिक्स कितना आया, नाइन्टी rectangles. ठीक है, यानी इस फिगर में कितने rectangles हैं, नाइन्टी। डन, समझ आ गया? ठीक है, तो rectangles काउंट करने हैं तो बस मुझे रोज और कॉलम्स की जो आपने काउंटिंग कर रखी है, रोज वालों को ऐड कर लो, रो नंबर्स जो आपको गिवन है वो ऐड कर लो, कॉलम नंबर जो है वो ऐड कर लो और दोनों वैल्यूज को एक दूसरे से मल्टीप्लाई कर लो। क्लियर है? चलिए अब अगला क्वेश्चन।
चलो अब हमने rectangles की काउंटिंग कर ली, ठीक है। अब स्क्वायर की काउंटिंग करते हैं, ठीक है। देखो स्क्वायर की काउंटिंग में क्या रहता है कि जैसे कि अगर मुझे इस फिगर में काउंट करने हैं कि कितने स्क्वायर्स हैं, तो आपने नंबरिंग करनी है वन और टू, इधर से नंबरिंग करनी है वन और टू, ठीक है। तो ये वैल्यू कितनी है टू, ये वैल्यू कितनी है टू, दोनों को मल्टीप्लाई करना है। टू इंटू टू कितना हुआ फोर। उसके बाद ये कितना है वन, ये कितना है वन, इनको मल्टीप्लाई किया तो कितना आया वन, और इनको ऐड करते हैं तो आंसर कितना आ रहा है फाइव स्क्वायर्स, यानी कि इस फिगर में कितने स्क्वायर्स हैं फाइव, ठीक है। उसके बाद अगर हम इस फिगर की बात करें, ठीक है, तो यहाँ पे ये कितने हैं तीन, ये कितना है थ्री, तो थ्री और थ्री को मल्टीप्लाई किया सिक्स, फिर टू और टू को मल्टीप्लाई किया फोर, सॉरी थ्री और थ्री को मल्टीप्लाई किया नाइन, टू और टू को मल्टीप्लाई किया फोर, और वन और वन को मल्टीप्लाई किया वन, तो ये टोटल कितना आ गया फोर्टीन। यानी कि इस फिगर में कितने rectangles आ रहे हैं, कितने स्क्वायर्स आ रहे हैं फोर्टीन स्क्वायर्स, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं ये वाली फिगर की, यहाँ पे ये वन टू थ्री फोर, यहाँ पे ये वन टू थ्री फोर, ये वैल्यू कितनी है फोर, ये वैल्यू कितनी है फोर, तो फोर और फोर को मल्टीप्लाई किया कितना आया सिक्सटीन, थ्री और थ्री को मल्टीप्लाई किया तो कितना आया नाइन, टू और टू को मल्टीप्लाई किया तो कितना आया फोर, वन और वन को मल्टीप्लाई किया तो कितना आया वन, और इधर अगर आप इनको सबको ऐड करते हो तो आंसर कितना आता है थर्टी। मतलब इस फिगर में कितने स्क्वायर्स हैं थर्टी स्क्वायर्स है, ठीक है। अगर मैं इस फिगर की बात करूं, ये वैल्यू कितनी है थ्री, ये वैल्यू कितनी है सिक्स, तो थ्री इंटू सिक्स कितना हुआ एटीन, ये टू हुआ, उसके पीछे ये सिक्स के पीछे ये फाइव बना, तो टू इंटू फाइव कितना हुआ टेन, ये वन इंटू फोर कितना हुआ फोर, तो इन सबको अगर मैं ऐड करूं तो आंसर कितना आएगा? Thirty two. यानी कि इस फिगर में कितने स्क्वायर्स हैं? Thirty two squares. तो अगर मुझे स्क्वायर बताने हैं तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करके एक एक घटा के मल्टीप्लाई करते रहो, कब तक? जब तक दोनों में से कोई एक वन आ जाए या फिर दोनों वन आ जाए, और उन सारी वैल्यूज़ को ऐड कर दो। और अगर रेक्टेंगल बताने हैं तो इनको अलग से ऐड किया जाएगा, इनको अलग से ऐड किया जाएगा और दोनों रिजल्ट्स को क्या किया जाएगा? मल्टीप्लाई किया जाएगा। तो शॉर्टकट से स्क्वायर और रेक्टेंगल की काउंटिंग क्लियर है, ठीक है। अब आगे अगला क्वेश्चन लिखो। हाँ जी, सॉल्व करिए। शॉर्टकट आपको पता है, यूज़ करो और बताओ कितने स्क्वायर्स है और कितने rectangles है।
किया किसी ने सॉल्व? और rectangles आ रहा है सबका? ठीक है, ये देखो स्क्वायर्स कैसे पता लगेंगे। अब इस फिगर में ये जो बीच में छोटे छोटे एक्स्ट्रा बने हुए हैं, ये वाले ऐसे से, ये एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला और एक ये वाला, चार, ये पांच और ये छः। एक बार मैं इसको इग्नोर कर देती हूँ, ठीक है। एक बार हम इनको क्या करेंगे, इग्नोर कर लेंगे, ठीक है। तो इनको इग्नोर करने से बाकी जो बच रहा है वो वही फिगर है जो हम ऑलरेडी समझ चुके हैं, ठीक है। इनको इग्नोर करने के बाद ये देखो ये कितने हैं, one two three four five, इस तरह से one two three four five, ठीक है। तो ये फाइव है वैल्यू, ये फाइव है वैल्यू, तो दोनों को हमने क्या किया, मल्टीप्लाई किया, तो फाइव इंटू फाइव कितना आया, ट्वेंटी फाइव। उसके बाद फोर इंटू फोर कितना आया, सिक्सटीन, ठीक है। उसके बाद थ्री इंटू थ्री कितना आया, नाइन। उसके बाद टू इंटू टू कितना आया, फोर, ठीक है। उसके बाद वन इंटू वन कितना आया, वन। क्लियर है, ठीक है। तो इन सबको अगर मैं ऐड करूं तो कितना आ रहा है, फिफ्टी फाइव। अब ये फिफ्टी फाइव स्क्वायर्स तो तब आ रहे हैं जब मैं ये छोटे वालों को इग्नोर कर रही हूँ। अब इन छोटे में भी तो स्क्वायर बन रहे हैं। अगर आप ध्यान से देखो ये टू बाय टू वाली फिगर है, है ना, टू बाय टू वाली फिगर है ना, ऐसे भी दो और ऐसे भी दो, तो टू बाय टू में कितने स्क्वायर होते हैं, पांच होते हैं। मतलब ये जो फिगर ऐसे होती है आपकी, इसमें कितने स्क्वायर होते हैं, पांच। तो ये ऐसी वाली कितनी बन रही है, एक ये one two three four five six, ठीक है। तो टोटल छः बन रही है ना, एक में पांच है तो छः में कितने होंगे, तीस। तो प्लस थर्टी कर दिया, यानी आंसर कितना आया, एट्टी फाइव स्क्वायर्स। ये आपका आंसर है।
हाँ जी, क्लियर है? ठीक है, चलो अब इसके बाद अगर मुझे rectangles बताने हैं इसी केस में, तो ये इधर अब हमने क्या करना है, रेक्टेंगल के लिए इनको ऐड करना है और इनको ऐड करना है, तो इन सब का sum one plus two plus three plus four plus five कितना हुआ, फिफ्टीन। मल्टीप्लाई ये भी one plus two plus three plus four plus five कितना हुआ, फिफ्टीन। तो फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन कितना हुआ, टू ट्वेंटी फाइव, है ना। अब अगर मैं इसमें काउंट करूं कितने rectangles हैं, तो आपको याद होगा टू बाई टू में कितने होते हैं, नाइन rectangles, यानी इस एक में है नाइन, तो ये नौ वाले कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, तो एक में नौ है, तो छः में कितने होंगे, फिफ्टी फोर। तो आंसर आपका कितना आ जाएगा, टू सेवेंटी नाइन, यानी कि इस फिगर में कितने rectangles हैं, टू सेवेंटी नाइन rectangles. हाँ जी, क्लियर है? ऐसे फिगर काफ़ी कॉमन है, इस तरह से आपकी ना मतलब बीच में छोटे छोटे बने हुए होते हैं और आपसे पूछ सकते हैं स्क्वायर बताओ या रेक्टेंगल बताओ। डन, आगे बढ़े। चलो अब स्क्वायर का बेसिक तो आपने कर लिया, मतलब रेक्टेंगल तो इतना ही है, ठीक है। स्क्वायर्स जो आपसे पूछते हैं ना उसका बेसिक वाला तो आपने कर लिया, अब उसी बेसिक को घुमा के कुछ क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है how many squares. अब जो मैं फिगर्स बना रही हूँ उसमें आपको ये बताना है कि कितने स्क्वायर्स हैं।
हाँ जी, ट्राई करो। और ये जितना भी मैंने बनाया है ना, ये सारों में शॉर्टकट लग रहा है, और वही शॉर्टकट जो कर चुके हो, थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा उससे होएगा बस। ये लास्ट वाली फिगर बहुत इंपॉर्टेंट है, जो बिल्कुल लास्ट में बनाई है मैंने।
हाँ जी, अब इधर देखो कैसे होगा। ये वाला जो है ये टू बाई टू वाला है, ये जो फिगर है इसमें ये ऐसे दो और ऐसे दो, तो टू बाई टू में कितने स्क्वायर होते हैं? पाँच। तो इस फिगर में हो गए पांच स्क्वायर, फिर इसमें भी पांच स्क्वायर्स और इसमें भी फाइव स्क्वायर्स। ठीक है, क्लियर हुआ? हाँ जी, फिर इसके बाद ये वाला देखो, ये वाला ये जो है इसमें कितने हैं? पांच। उसके बाद ये वाला जो है इसमें भी पांच है। अब इन दोनों फिगर्स में फ़र्क क्या है? ये दो स्क्वायर जो है ना ये पॉइंट से जुड़े हुए हैं, ठीक है, और इसमें ये दो स्क्वायर जो है वो एक स्क्वायर से जुड़े हुए हैं। ये जो मैं स्क्वायर को शेड कर रही हूँ, ये शेडेड वाला इस स्क्वायर में भी आ रहा है ये वाला, और इसमें भी आ रहा है। उसके बाद ये वाला जो मैं शेड कर रही हूँ, ये वाला स्क्वायर इसका भी पार्ट है और ये शेडेड वाला इसका भी पार्ट है। फिर ये वाला स्क्वायर देखो, अगेन ये इसका भी पार्ट है और ये इसका भी पार्ट है, तो यानी कि ये इस स्क्वायर में अगर मैं बात करूं तो कितने हैं, पाँच, इसमें भी कितने हैं पाँच, इसमें भी कितने हैं पाँच, और इसमें भी कितने हैं पाँच। पर जो ये वाला है ये दोनों में काउंट हो गया ना, फिर ये वाला इन दोनों में काउंट हो गया और ये वाला इन दोनों में काउंट हो गया, तो कितने हैं जो ओवरलैप हुए हैं, तीन। ठीक है, तो अब यहाँ पे तो सिंपली आपने तीनों को ऐड कर देना, यानी five plus five plus five कितना हो गया, फिफ्टीन स्क्वायर्स। और इस केस में अगर मैं फाइव प्लस फाइव चार बार है ना, फाइव प्लस फाइव करूँ तो कितना आ रहा है, ट्वेंटी, और इन ट्वेंटी में कितने ओवरलैप हुए हैं, तीन, तो माइनस थ्री कर दिया, यानी कितने स्क्वायर्स आ रहे हैं, सेवनटीन स्क्वायर्स। हाँ जी, क्लियर है? ठीक है, पता लग गया सबको। चलो अब इसके बाद ये वाली फिगर, इसमें कितने हैं, अगेन फिफ्टीन, इसमें ये देखो टू बाई टू वाला पाँच, फिर अगर मैं इसको देखूं ये भी स्क्वायर बीच में ऐसे बन रहा है पाँच, फिर इसके बीच में बड़े वाले में भी ये कितने बन रहे हैं, पाँच, तो ये five plus five plus five कितने हो गए, फिफ्टीन स्क्वायर्स। ठीक है, उसके बाद ये वाला देखो, इसमें ये जो बाहर एक्सटेंड हुए हुए हैं, बाहर निकले हुए हैं, इनको अगर मैं इग्नोर करूं तो ये जो इस बाउंड्री के बीच में है, ये देखो ये one two three one two three, तो तीन बाई तीन हो गया ना। तो तीन बाई तीन में कैसे पता लगता है, three into three nine, two into two four और वन इंटू वन वन, तो फोर्टीन हो गए ना। एक्स्ट्रा कितने हैं ये देखो, एक ये वाला एक्स्ट्रा है, एक ये वाला एक्स्ट्रा है, एक ये वाला एक्स्ट्रा है और एक ये वाला एक्स्ट्रा, तो एक्स्ट्रा कितने हैं, चार, तो फोर्टीन प्लस फोर कितना हुआ, एटीन स्क्वायर्स। आया समझ? ठीक है, चलिए अब इसके उसमें देखते हैं, ठीक है, कितने स्क्वायर्स हैं। तो ये फिर वही बात है, ये बाहर वाला जो एक्सटेंडेड है ये चीज़, इसको अगर मैं इग्नोर करूँ तो ये वन टू थ्री फोर और ये वन टू थ्री फोर, तो चार बाई चार में देखो फोर इंटू फोर कितना हुआ, सिक्सटीन, थ्री इंटू थ्री कितना हुआ, नाइन, टू इंटू टू कितना हुआ, फोर, वन इंटू वन कितना हुआ, वन, ये तो हो गए थर्टी। अब ये देखो ये एक्स्ट्रा, ये वन एक्स्ट्रा है, ये दूसरा स्क्वायर, ये तीसरा स्क्वायर, ये चौथा स्क्वायर, ये फिफ्थ, ये सिक्स्थ, ये सेवेंथ, ये एट्थ, तो टोटल और कितने हो गए, आठ और और भी बन रहे हैं। ये देखो ये जो बाहर एक्सटेंड हुआ हुआ है ये वाला पोर्शन, इसकी वजह से ये देखो अंदर ये, ये स्क्वायर नहीं है, है ना। ऐसे ही ये देखो यहाँ पे भी ये दूसरा, ये दो बन गए, है ना। उसके बाद ये देखो ये तीसरा स्क्वायर, ये तीसरा हो गया, अब ये एक और, ये चौथा हो गया, यानी चार और, तो टोटल कितने हो गए, फोर्टी टू स्क्वायर्स। यहाँ तो बाहर एक्सटेंड हुआ हुआ एक ही था ना, तभी इसकी वजह से नहीं बना। यहाँ जैसे दो एक्सटेंडेड है वैसे ही अंदर दो है, जिसकी वजह से पूरा पूरा एक स्क्वायर बन रहा है। आ गया समझ? ये वाला देखो अब, इसमें अगर आप ध्यान दो ना थोड़ा सा, इसके बीच में ना मैं ये मार्क कर रही हूँ कि मैं किसकी बात कर रही हूँ। ये देखो, ये जो मैंने शेड की है ये चीज़, ये यही फिगर है, यही फिगर घूम के बीच में फिट हुई हुई है, ठीक है। तो अगर मैं ये शेडेड वाले को इग्नोर करूं, मतलब ये तो सारी टेढ़ी ऐसे स्लोप लाइंस है ना सारी, इनको अगर मैं इग्नोर करूं तो ये सीधी वाली लाइंस देखो, ये एक, ये दो, ये तीन, ऐसे भी एक दो तीन, ठीक है। तो यहाँ पे ये वन टू थ्री फोर हो गया, ये वन टू थ्री फोर हो गया। ये हर स्क्वायर के बीच में जो क्रॉस क्रॉस है ना उसको मैंने अभी फिलहाल इग्नोर की है। तो चार बाय चार में कितने होते हैं स्क्वायर? थर्टी। अभी हमने किया था चार बाय चार में तीस होते हैं, तो हमने थर्टी ले लिए। प्लस अब ये जो मैं शेडेड वाला बना हुआ है, ये इससे ये वाली लाइन से सेपरेट है, ये टेढ़ी लाइंस, ये वाली, ये सारा, ये वाली फिगर जो बीच में फिट हुई हुई है, तो इस फिगर में कितने हैं? फोर्टी टू, तो इसमें भी कितने हो जाएंगे? फोर्टी टू, ठीक है। तो थर्टी प्लस फोर्टी टू कितने हो गए? सेवेंटी टू स्क्वायर्स, यानी कि इस फिगर में कितने स्क्वायर्स हैं? Seventy two. ये पता लग गया सबको? पीछे लग गया पता? तो ये काफी इंपॉर्टेंट है।